नमस्कार, UP Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ गुनाशिश श्रीवास्तव। लखनऊ के सिविल अस्पताल में गुरुवार को उस वक्त हड़कंप मच गया जब यहां पर डिप्टी सीएम बृजेश पाठक अचानक स्वास्थ्य सेवाएं जो हैं और स्वास्थ्य सुविधाओं की पड़ताल करने के लिए पहुंच गए। प्रदेश के स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा विभाग की जिम्मेदारी संभाल रहे पाठक ने जब गुरुवार को मरीजों को मिलने वाली सुविधाओं की पड़ताल शुरू की तो हालात देखकर उनका पारा हाई हो गया। बता दें कि लखनऊ के श्यामा प्रसाद मुखर्जी सिविल अस्पताल का दौरा करने पहुंचे डिप्टी सीएम ने यहां पर पहुंचकर जायजा लेना शुरू किया और जायजा लेने के बाद में मरीजों के लिए मिलने वाली व्हीलचेयर्स को जब देखा तो उनके होश उड़ गए। वहां मौजूद स्ट्रेचर्स पहले तो कम मिले और जब मिले तो उनकी हालात रिपीट और जब मिले तो उनके हालत इतनी ज्यादा खस्ता थी कि उनका देखते ही पारा हाई हो गया। सुनिए कैसे भड़क गए यूपी के डिप्टी सीएम साहब।
wheelchair एक भी चलने लायक आपकी नहीं। ये देखिए wheelchair हमारी अस्पताल की wheelchair है, कोई दिक्कत आ रही है डॉक्टर? आपने कभी देखा नहीं होगा। ये wheelchair देखो जरा, इसमें कवर लगा सकते हैं हम लोग, थोड़ा पॉलिश करा सकते हैं।
डिप्टी सीएम साहब को इस बात का शायद बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि एक आम आदमी को सरकारी अस्पताल के इलाज के लिए किस तरीके से कितनी मशक्कत करनी पड़ती है, कैसे उसे दर दर भटकना पड़ता है और कैसे उसे इस चरमराई लचर हालातों से समझौता करना पड़ता है। इसीलिए उन्होंने अस्पताल के जिम्मेदारों से तमाम सवाल किए और साथ ही साथ सख्त हिदायतें भी उन्होंने दी हैं। बता दें कि ये वही बृजेश पाठक हैं जिन्होंने कोरोना काल में जमकर यूपी की स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को लेकर चिट्ठियां लिखी थी और अब इन्हीं के पास ही स्वास्थ्य विभाग है। ऐसे में आम आदमी जो है उसकी जो उम्मीदें हैं वो बृजेश पाठक से काफी ज्यादा बढ़ गई हैं। देखना होगा कि वो जनता की उम्मीदों पर कितने ज्यादा खरे उतरते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि अ, उनके सामने चरमराई व्यवस्था को सुधारने में काफी ज्यादा वक्त लग सकता है, लेकिन उम्मीद है और उम्मीद पर ही दुनिया कायम है। फिलहाल बता दें आपको कि लखनऊ से इस खबर को आप तक पहुंचाने का श्रेय जाता है मेरे सहयोगी आशीष श्रीवास्तव को। उत्तर प्रदेश से जुड़ी तमाम ऐसी ही छोटी और बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए UP Tak के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।